हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं प्रमोद राव और आप देख रहे हैं Bahujan live. सम्मानित साथियों, हम बहुजनों को, हम मूल निवासियों को, हम पचासी परसेंट के लोगों को मंदिर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, इस वीडियो में इसी की जानकारी लेकर के आया हूं। दोस्तों, एक बात और है, लोग कहते हैं कि हम बाबा साहब अंबेडकर के मंदिर जा रहे हैं, कुछ लोग कहते हैं कि हम गुरु रविदास जी के मंदिर जा रहे हैं, कुछ लोग ये भी कहते हैं कि हम बहुजन महापुरुषों के मंदिर जा रहे हैं। ये जितने भी लोग बाबा साहब का मंदिर कहते हैं, गुरु रविदास जी का मंदिर कहते हैं या हमारे बहुजन महापुरुषों के मंदिर कहते हैं, तो दोस्तों ये लोग बिल्कुल गलत कहते हैं। वह मंदिर शब्द नहीं है। आखिर वह कौन सा शब्द है जो यहाँ पे प्रयोग करना चाहिए? सम्मानित साथियों, इन दोनों बातों का जवाब इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर यह वीडियो आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सम्मानित साथियों, सबसे पहले तो हमें मंदिर के बारे में समझ लेना चाहिए कि मंदिर क्या है। क्या इस देश के बहुजनों का मंदिर से भला हुआ है? चाहे वह किसी का भी मंदिर हो, वह किसी का भी मंदिर हो, क्या इस देश के एससी, एसटी, ओबीसी समाज के लोगों का, भारत की समस्त महिलाओं का किसी मंदिर ने भला किया है? जवाब यही मिलेगा कि नहीं। इस देश की समस्त महिलाओं को शिक्षा लेने का अधिकार नहीं था। इस देश की समस्त महिलाओं को सती प्रथा में झोंक दिया गया था, लेकिन उनको कोई भी मंदिर से निकल करके कोई स्वर बचाने नहीं आया। इस देश के समस्त महिलाओं को धन रखने का अधिकार नहीं था, लेकिन किसी भी मंदिर से कोई भी उनको धन रखने का अधिकार नहीं दिलवाया। तो जब किसी भी प्रकार का इस देश के महिलाओं को अधिकार किसी मंदिर ने नहीं दिया, तो फिर उसे मंदिर जाने की क्या जरूरत है? दूसरी बात आती है पुरुषों के लिए कि एससी, एसटी, ओबीसी समाज के जितने भी पुरुष हैं, क्या किसी भी पुरुष को उस मंदिर में पुजारी बनने का अधिकार है? क्या किसी भी व्यक्ति को इन मंदिरों ने शिक्षा का अधिकार दिलवाया? क्या किसी भी व्यक्ति को इन मंदिरों ने किसी भी प्रकार का अधिकार दिया? बिल्कुल नहीं दिया। तो जब किसी भी मंदिर ने इस देश के यानी कि भारत के किसी भी महिला को किसी भी प्रकार का अधिकार नहीं दिया, इस देश के एससी, एसटी, ओबीसी समाज के किसी भी व्यक्ति को कोई अधिकार नहीं दिया, तो फिर हमें मंदिर जाने की क्या जरूरत है? हमें अगर किसी भी प्रकार का कोई अधिकार प्राप्त हुआ है, हमें अधिकार मिला है, हमें मान सम्मान मिला है, यहां तक कि मंदिर भी जाने का अधिकार मिला है, तो हमारे बहुजन महापुरुषों की बदौलत मिला है।
बाबा साहब अंबेडकर के कड़े संघर्षों के प्रयास से मिला है। अगर बाबा साहब अंबेडकर का संविधान नहीं होता तो आज भी आप मंदिर के दरवाजे पर नहीं पहुंच सकते हैं, मंदिर के अंदर घुसना तो बहुत दूर की बात है। तो बाबा साहब अंबेडकर ने आपको, हमको और समस्त भारत की नारियों को, समस्त बहुजन समाज को सभी प्रकार के अधिकार दिलवाए हैं, तो हमें मंदिर जाने की क्या जरूरत है? अब हमें कहां जाना चाहिए? हमें जाना चाहिए, जो मैंने दूसरा सवाल किया था कि बहुजन महापुरुषों के मंदिरों को क्या कहेंगे, क्योंकि आपकी भाषा में वह मंदिर हुआ लेकिन मेरी भाषा में वह मंदिर नहीं है, तो हमें कहां जाना चाहिए? तो हमें जाना चाहिए जो समस्त बहुजन महापुरुषों के प्रेरणा स्थल हैं। दोस्तों, प्रेरणा स्थल शब्द का प्रयोग होना चाहिए, मंदिर नहीं, क्योंकि हमें उन महापुरुषों से प्रेरणा मिलती है। उन महापुरुषों ने कड़े संघर्ष करके अपने बेटे तक को, बाबा साहब अंबेडकर ने अपने चार चार पुत्र को बिना कफन के इस मिट्टी में दफन किया है। किसी का भी पुत्र इस मिट्टी में बिना कफन का दफन नहीं है, लेकिन बाबा साहब अंबेडकर के चार चार पुत्र इसी मिट्टी में दफन है बिना कफन के। और अपने पुत्रों को बिना कफन के दफन करके इस मिट्टी में हमको और आपको इतना सुंदर कपड़ा पहनने का अधिकार दिलवाए हैं। तो दोस्तों, हमको उनके प्रेरणा स्थल जाना चाहिए, वहां से हमें सीखना चाहिए, वहां से हमें ज्ञान प्राप्त होगा, उनके लिखे हुए संविधान से हमें अधिकार प्राप्त होगा। महात्मा ज्योतिबा राव फूले जी, जिन्होंने एक सपना देखा था और अपने जीवन संगिनी माता सावित्रीबाई फूले के साथ मिलकर के भारत की समस्त महिलाओं को उन्होंने सपना देखा था शिक्षा देने का, भारत की समस्त महिलाओं को उन्होंने शिक्षित करने का प्रयास किया और आठ आठ विद्यालय खोले थे। जिस जमाने में महिलाओं को शिक्षा लेने का अधिकार नहीं था, उस जमाने में माता सावित्रीबाई फूले ने आठ विद्यालय खोल दिया था। हमको उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए, हमको उनके प्रेरणा स्थल जाना चाहिए। दूसरे भाषा में कह सकते हैं परिवर्तन स्थल, जहां पे विचार परिवर्तित होता हो। आपके अंदर अगर बुराई हो और उनके यहां जाने के बाद, उनके संघर्षों को पढ़ने के बाद अगर उनसे हमें कुछ सीखने को मिलता है, हमारा जब जीवन परिवर्तित होता है, हमें वहां जाना चाहिए। हमें वहां नहीं जाना चाहिए जहां जाने से हम अंधविश्वासी होते हों, हम पाखंडी होते हों, हमारा जो धन है अपना धन हम गंवाते हों, अपनी बुद्धि गंवाते हों, हमें वहां नहीं जाना चाहिए, चाहे वह किसी का मंदिर हो। हमें जाना वहां चाहिए जहां हमारे समस्त बहुजन महापुरुषों के प्रेरणा स्थल हैं। दोस्तों, आज की यह वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।